Lockdown E Pathshala DC Ramgarh में आपका स्वागत है। मैं Nirmala Kumari फिर से आपके साथ हूँ। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने air pollution पढ़ा था। बेसिकली हम लोगों ने कंट्रोल मेज़र पर स्ट्रेस दिया था। आज हम लोग एक case study of Delhi on vehicular air pollution देखेंगे। In the nineteen nineties Delhi ranked fourth among the forty one most polluted cities of the world. उन्नीस सौ नब्बे में एक सर्वे करवाया गया among forty one most polluted cities of the world और उसमें Delhi ने चौथा रैंक, फोर्थ पोजीशन प्राप्त किया। तो Delhi में इतना पॉल्यूशन क्यों है? व्हीकल्स की वजह से पॉल्यूशन है। Delhi में गाड़ियों की संख्या सर्वाधिक है। अगर हम दो स्टेट की गाड़ियों को मिला दें, गुजरात और वेस्ट बंगाल, तो उतना गाड़ी Delhi में होगा। यानी उस समय Delhi में air pollution का लेवल इतना बढ़ गया था, इतना खतरनाक हो गया था कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय में एक जनहित याचिका दायर की गई, पीआईएल दायर किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने इसकी कड़ी निंदा की और साथ ही साथ यह आदेश दिया कि एक निश्चित अवधि में अप्रोप्रिएट मेजर लिए जाएं इस vehicular air pollution को कंट्रोल करने के लिए। साथ ही साथ यह भी कहा गया कि सभी पब्लिक ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स को, यानी बसों को डीजल के स्थान पर सीएनजी में कन्वर्ट किया जाए, यानी उसमें डीजल के बजाय सीएनजी का प्रयोग किया जाए। दो हज़ार दो के अंत तक Delhi की सभी बसों को सीएनजी में कन्वर्ट कर दिया गया। Why CNG is better than diesel? CNG क्यों बेहतर है डीजल से? क्योंकि CNG burns most efficiently. CNG का अच्छी तरह से दहन होता है, कंप्लीट कंबशन होता है, जिसके वजह से कोई रेसिड्यू बचता नहीं है। CNG is cheaper than petrol और डीजल। इसके अलावा यह पेट्रोल और डीजल की अपेक्षा सस्ता होता है। Cannot be siphoned off by thieves, यानी चोर इसकी चोरी नहीं कर सकता है क्योंकि यह तो गैस है।
Cannot be adulterated. साथ ही साथ इसमें पेट्रोल और डीजल की तरह एडल्ट्रेशन नहीं किया जा सकता है, यानी इसमें मिलावट नहीं किया जा सकता है। पेट्रोल और डीजल में तो लोग किरोस, किरोसिन ऑयल मिला करके बेच देते हैं, लेकिन इसमें किसी तरह की मिलावटखोरी की संभावना नहीं है। सीएनजी बेहतर विकल्प है, लेकिन इसके साथ एक समस्या है। इसके लिए पाइपलाइन बिछाने की और continuously supply without any disturbance, यानी निर्बाध रूप से आपूर्ति की जाए यह सुनिश्चित करना। Steps taken in Delhi for reducing vehicular pollution. Phasing out of old vehicles, जो पंद्रह साल से पुरानी गाड़ियाँ हो गई है उनको रिप्लेस कर देना है, क्योंकि पुरानी गाड़ियाँ ज़्यादा पॉल्यूशन करती हैं, उनके इंजन को अपग्रेड अपग्रेड करना मुश्किल होता है। एक पर्टिकुलर समय के बाद वो ज़्यादा धुआं छोड़ने लगती हैं। Use of unleaded petrol, unleaded petrol use करना है, सीसा रहित पेट्रोल को यूज़ करना है। Use of low sulphur petrol और डीजल, पेट्रोल और डीजल में सल्फर कंटेंट कम होना चाहिए। Use of catalytic converter in vehicles, vehicles में कैटालाइटिक कन्वर्टर लगे होने चाहिए, जिससे क्या होगा, harmful gas non harmful gas में कन्वर्ट होते जाएंगे, यानी यहाँ पे डीजल और पेट्रोल का कंप्लीट कंबशन होगा। Application of stringent pollution level norms for vehicles, कड़े नियम बनाने बनाने चाहिए vehicular pollution को कंट्रोल करने के लिए। भारत सरकार ने न्यू ऑटो फ्यूल पॉलिसी के तहत vehicular pollution को कम करने के लिए कुछ नॉर्म्स बनाए, कुछ स्टैंडर्ड तय किए गए। फ्यूल्स के लिए अधिक कठोर मानक बनाए गए, जिससे धीरे धीरे सल्फर और एरोमेटिक कंटेंट को पेट्रोल और डीजल से कम किया जा सके। यूरो थ्री नॉर्म्स के अनुसार, यूरो थ्री नॉर्म्स अंतर्राष्ट्रीय नॉर्म्स है, ये कुछ रूल्स हैं जो जिसको आपकी गाड़ियों को फॉलो करना है, अन्यथा आपकी गाड़ी जो होता है फिट नहीं है रोड पर चलने के लिए, यानी वो ज़्यादा पॉल्यूशन करती है, कहने का मतलब है। तो यूरो थ्री के अनुसार क्या है, पेट्रोल और डीजल में सल्फर की मात्रा को कम करना है। पाँच तीन सौ पचास पार्ट्स पर मिलियन डीजल में सल्फर कंटेंट होना है, एक सौ पचास parts per million in petrol, petrol में एक सौ पचास पार्ट्स पर मिलियन पर सल्फर कंटेंट होना है। और एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन 42% होना चाहिए कंसर्न्ड फ्यूल में अकॉर्डिंग टू यूरो थ्री नॉर्म्स। आगे लक्ष्य रखा गया है सल्फर कंटेंट को 50 पार्ट्स पर मिलियन पर लाना है पेट्रोल और डीजल में, और एरोमेटिक कंपाउंड को 35% पर लाना है। इसके अलावा व्हीकल के इंजन को भी अपग्रेड करना है। भारत स्टेज टू जो इक्वलेंट है यूरो टू नॉर्म्स के, वह इंडिया के किसी भी सिटीज़ में अभी नहीं चल रहा है, किसी भी सिटीज़ में मान्य नहीं है। इस टेबल में दिखाया गया है mass emission standard in India, four wheelers के लिए, थ्री व्हीलर्स के लिए, टू व्हीलर्स के लिए। टू व्हीलर्स यानी साइकिल वगैरह, motorcycle, three wheelers auto, four wheelers car हो गया। तो सबके लिए भारत स्टेज फोर लागू है। ये कब स्टार्ट हुआ था? Throughout the country since April 2017, यानी भारत स्टेज फोर 2017 में लागू किया गया था। अभी भारत में भारत स्टेज सिक्स चल रहा है जो एक अप्रैल एक अप्रैल 2020 को लागू किया गया है। इन सब प्रयासों की वजह से Delhi में air pollution के स्तर में कमी आई। एक अनुमान के अनुसार कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के स्तर में बहुत कमी आई। नाइनटीन नाइनटीन सेवन से लेकर दो हज़ार दो हज़ार पाँच तक। इस तरह से हम लोगों ने आज किस तरह से Delhi में air pollution व्हीकल्स के वजह से हुआ था, तो इस vehicular air pollution को कम करने के लिए Delhi गवर्नमेंट ने क्या-क्या काम किए, ये सबको हम लोगों ने सीखा। Thank you.